बच्चों को मेरा नमस्कार mkeducation channel में आपका स्वागत है। आइए बच्चों, लर्निंग_आउटकम पे आधारित लर्निंग ऐप सामग्री के अंतर्गत कक्षा_तीसरी की हिंदी विषय की महत्वपूर्ण वर्कशीट ब्रिज कोर्स की पुस्तक की हम देखेंगे। वीडियो को शुरू से अंत तक देखें। चैनल को अगर सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करना ना भूलें। पेज नंबर तिरालीस दिया गया है, एक बार हम इसे पढ़ते हैं। गांव शहर परिवेश में कौन-कौन से ऐसे पेड़ लगे हैं जिनसे दवाई बनाई जाती है, उस पेड़ के कौन से भाग का प्रयोग दवाई के रूप में होता है। पता कीजिए कि किसी शादी या जन्म पार्ट जन्मदिन पार्टी में कौन-कौन सी सामग्री का प्रयोग करते हैं, यह सामग्री कहाँ से प्राप्त की जा सकती है। आपके परिवार में आपके बड़े भाई बहन से बातचीत कर जानकारी प्राप्त करें कि वे अपनी पढ़ाई के लिए किस प्रकार की तैयारी करते हैं। चौथा बिंदु है, अपने परिवार के किसी बुजुर्ग व्यक्ति या किसी बड़े व्यक्ति से जानकारी प्राप्त करें कि आपके यहाँ आज जो बर्तन प्रयोग में लाए जा रहे हैं वो पहले भी प्रयोग में लाए जाते थे, यदि नहीं तो पहले किस किस्म के या किस तरह के बर्तनों का प्रयोग होता था, इसके बारे में हमें पता लगाना है। अब कह रहा है आपके परिवार में कितने सदस्य हैं, तो मेरे परिवार में पाँच सदस्य हैं। आपके परिवार में जितने हैं आप यहाँ पे संख्या लिख दीजिए। आपके परिवार में कौन-कौन सदस्य हैं, तो माता पिता और भाई बहन। फिर आपकी माता जी का क्या नाम है, तो जैसे हमने राधिका लिखा है, आपकी माता जी का नाम आप यहाँ पे लिखेंगे। आपके पिताजी का नाम लिख दीजिए। आपके परिवार में जो बुजुर्ग है उनका नाम लिख दीजिए। आपके परिवार में पिताजी क्या काम करते हैं, तो खेती का कार्य करते हैं, घरों के भारी काम करते हैं। पिताजी के द्वारा किए जा रहे कामों में और कौन-कौन सहायता करता है और कैसे सहायता करते हैं, तो पिताजी के द्वारा किए जा रहे कामों में भाई बहन सहयोग करते हैं, जैसे खेती के कार्यों में, घरों के भारी कार्यों में, बगीचे के कार्यों में मदद करते हैं। आप किस प्रकार के कामों को करके माता पिता के कामों में सहयोग दे सकते हैं बताइए। तो पिता के काम जैसे सफाई में हम सहयोग कर सकते हैं, खेती के कार्यों में, पानी लाने में, बाजार जाने में। माता जी के कार्यों में हम खाना बनाने में सहयोग कर सकते हैं, सफाई करते समय, कपड़े धुलते समय, बगीचे में सहयोग कर सकते हैं। आपके परिवार में कौन में कौन सबसे अधिक पसंद है, तो माता पिता। आप ऐसे कौन कौन से काम करेंगे जिससे आपके परिवार का मान बढ़ा रहे। हमें अच्छे से पढ़ाई करेंगे, हम अच्छे से पढ़ाई करेंगे जिससे समाज में माता पिता का नाम रोशन करके अपने परिवार का मान बढ़ा सकेंगे। मूल्यांकन मूल्यांकन नंबर पंद्रहवीं दी गई है। निम्नलिखित शब्दों के पर्यायवाची शब्द लिखकर पर्यायवाची शब्द का वाक्य में प्रयोग कीजिए। जैसे गाय को गौ कहते हैं, गाय को हम गौ भी कहते हैं। किताब, तो किताब को हम पुस्तक कहते हैं, हम यहाँ पे लिख सकते हैं। अब यहाँ पे हम वाक्य में प्रयोग भी कीजिए कह रहा है, तो हम लिख दीजिए कि हम किताब पढ़ते हैं। फिर कमल का हो जाएगा सरोज, हम दीपावली में कमल के फूल की पूजा करते हैं, लिख दीजिए। लड़का मतलब बालक, लड़का स्कूल जाता है या लड़का विद्यालय जाता है, लिख दीजिए। मेहमान यानी अतिथि, आज मेरे घर मेहमान आए हैं, इस तरह आप लिख सकते हैं। आशा है वीडियो को आपने शुरू से अंत तक देखा होगा, चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लिया होगा, बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि आने वाली ऐसे ही महत्वपूर्ण वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंचता रहेगा। कमेंट्स बॉक्स में आपके सुझाव अवश्य बताइए। हम फिर मिलते हैं, तब तक के लिए मेरा नमस्कार, जय हिंद, जय।